हेलो दोस्तों, हमारे यहाँ हो रही है बारिश। बहुत अच्छा मौसम है, एकदम ठंडा ठंडा ठंडी हवा चल रही है और बारिश हो रही है। तो मैंने थोड़ा सा वीडियो रिकॉर्ड कर लिया। ये शनिवार के शाम की वीडियो है, पर मुझे लगा भाई सब जगह गर्मी पड़ रही है, शायद बारिश देख के आपकी आंखों को सुकून मिले, इसलिए मैंने रिकॉर्ड कर लिया और बहुत अच्छा लगा। ये संडे की मॉर्निंग की वीडियो है, शनिवार को बस इतनी ही वीडियो रिकॉर्ड करके छोड़ दी थी मैंने। सुबह पानी आया है, मैंने पानी भर लिया है और मतलब बच्चे अभी सो रहे हैं और जस्ट अभी अभी मैं पानी भर के हट गई हूँ, मतलब पानी जा चुका है और इतना ही पानी। और ये कपड़े मैंने शनिवार के शाम को ही धुला था, तो बारिश हो रहा था, मैंने यहीं दरवाजे में बैठ के ये सारे कपड़े धुले और यहीं दरवाजे में रस्सी बांध के यहीं सुखा दिया। बट अभी सुबह हो चुकी है और मौसम अच्छा हो गया है, बारिश थम गई है और पानी भी कपड़ों से निकल चुका है। और घर देखिए कितना गंदा हुआ है, आंधी और थोड़ी बारिश की वजह से पूरा घर बहुत ज़्यादा गंदा हो गया, यानी सफाई का काम बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा मुझे आज, तो एकदम कमर तोड़ सफाई करनी पड़ेगी। और ये देखिए ये सब कुछ मैंने मतलब कपड़े सारे बाहर डाल दिए और सारा मैंने झाड़ू पोछा कर लिया। उसके बाद फिर मैंने दोबारा रिकॉर्डिंग की है, दोबारा आप लोगों को दिखा रही हूँ। देखिए दरवाजे में भी पोछा मारा, आंगन में, कमरों में, किचन में, मतलब सारा एकदम साफ़ कर दिया। सारे कपड़े भी यहाँ डाल दिए हैं और पूरा घर एकदम चकाचक हो गया। अब अच्छा लग रहा है, सुकून मिल रहा है, देख के ही आत्मा ठंडी हो गई। हाँ घर अच्छा लग रहा है, वरना कर कर हो रही थी।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग एकदम स्वस्थ और मस्त होंगे। स्वागत है आप सबका मेरे चैनल JMD Family Vlogs में। और आज है संडे, सुबह का झाड़ू पोछा, पानी भरना, इस तरह के मैं सारे काम कर चुकी हूँ। और कल बारिश हुई है तो मौसम आज बहुत ठंडा है और अच्छा लग रहा है। तो संडे है, बच्चे घर पे हैं, छुट्टी है, तो कुछ ना कुछ स्पेशल बनाना बनता है। तो आज मैं सुबह सुबह नाश्ते में ही चाउमीन बनाने जा रही हूँ, तो मैंने सोचा चलो मैं आप लोगों को भी ले चलती हूँ और आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। काफ़ी हद तक मेरी आँखें ठीक है, लेकिन मैं कुछ लगा नहीं पा रही हूँ, सिंदूर, बिंदी और लिपस्टिक। इसके अलावा मैंने तीसरी कोई चीज़ नहीं लगाई है, ना आंखों में ना फेस पे, क्योंकि आंखों में अभी भी थोड़ी थोड़ी ईचिंग हो रही है, बट पहले से बहुत अच्छी है, हो जाएगी एक दो दिन में और ठीक हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चलते हैं किचन में।
चलिए आ गई हूँ मैं किचन में और मैंने ले ली है कढ़ाई और कढ़ाई में डाल रही हूँ मैं देसी घी। ये दो चम्मच मैंने देसी घी लिया है और कढ़ाई गर्म हो गई है और देसी घी पिघलने के लिए छोड़ देते हैं। और देसी घी आप ज़्यादा भी ले सकते हो और घी ही अच्छा है और बटर भी ले सकते हो। लेकिन आप सोच रहे होगे मैं चाउमीन बनाने जा रही थी, उसमें घी दूध बटर कहाँ से आया। ये मैं एक सरप्राइज़ है, यानी मैं मिठाई बनाने जा रही हूँ। ये मिल्क पाउडर है, ये आंगनबाड़ी में मिलता है बच्चों का, तो अनमोल को किसी फ्रेंड को मिला था तो अनमोल घर ले आया था और वो तब से इसके पीछे पड़ा था, मम्मी मुझे इसकी बर्फ़ी बना के दे दो। तो मैंने कहा ठीक है, कई बार मैं मिल्क पाउडर की मिठाई बनाती रहती हूँ, तो वो अभी पीछे पड़ा हुआ था। तो इसे बनाने के लिए जो जो चाहिए वो मैं बता रही हूँ आपको। सिर्फ थोड़ा सा दो चम्मच घी, एक गिलास मैंने दूध लिया और ये आधा किलो का पैकेट है, पर इसमें से सौ ग्राम तो वो खा ही गया होगा, वैसे ही खा गया होगा चम्मच कटोरी लगा के, लेकिन अभी जो पड़ा है वो मैं इसमें डाल रही हूँ। तो जैसे कढ़ाई में घी पिघल गया, मैंने इसमें दूध डाल दिया, थोड़ा सा ही दूध गर्म हुआ, नॉर्मल दूध था, मैंने गर्म किया है सुबह, और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी और इसको कंटिन्यू चलाती रहूँगी ताकि इसमें लम्स ना पड़े। लम्स पड़ेगा यानी गुठलियाँ पड़ जाएंगी तो प्रॉब्लम होगी, गुठली ना पड़ने दीजिएगा, कंटिन्यू चलाते रहिएगा। तो मैं इसको लगातार चला रही हूँ।
आप देख सकते हैं। और ये थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा और आपको कुछ भी नहीं करना। और इसमें चीनी तो बिल्कुल नहीं डालिएगा क्योंकि इसमें खुद का इतना ज़्यादा मीठा होता है कि मतलब आप नहीं झेल पाओगे, तो इसलिए प्लीज़ आप इसमें चीनी तो बिल्कुल ना डालें, गलती से भी ना डालें। अगर फिर भी आपको ओवर मीठा पसंद है तो आपकी मर्ज़ी है। ये देखिए चलाते चलाते ये कुछ ऐसा हो गया है। अभी थोड़ा सा और इसको चलाते हैं क्योंकि अभी ये थोड़ा सा गीला है, ये थाली में सेट नहीं होगा, तो थोड़ा सा मैं इसको और चला देती हूँ। एक मिनट तक मैंने और चलाया तो ये इस तरह कुछ बंधने लगा। ये देखिए ऐसे कढ़ाई को छोड़ने लगा। अब ये एकदम परफेक्ट बन चुका है। तो इसको हम थाली में कर लेते हैं जमाने के लिए। और थाली में मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है, ग्रीसिंग कर ली है और इसी थाली में हम इसको पलट लेंगे अच्छे से। तो मैं इसको ऐसे चिमटे से पकड़ के कर रही थी ना, तो वो चिमटे से कढ़ाई फिसल जा रही थी, जैसे भी पकड़ रही थी ना कढ़ाई, ये देखिए ऐसे चली जा रही थी। तो मुझे डर लग रहा था कहीं गिर ना जाए, इस डर की वजह से ये कढ़ाई मतलब उसी में थाली में ही छूट गई मुझसे। पर ये है कढ़ाई गंदी नहीं है, एकदम क्लीन थी, कोई बात नहीं। और अभी हम इसको अच्छे से प्रेस कर लेते हैं। आप इसे मतलब किसी भी शेप में जमा सकते हैं, राउंड स्क्वायर, लेकिन मेरे पास नहीं था कुछ स्क्वायर तो मैंने इस तरह राउंड ही जमा लिया। काट के हम लोग इसको खा लेंगे। ये बहुत अच्छी बहुत टेस्टी बनी, मतलब दानेदार इतनी बनी है ना जैसे मिल्क केक हो, और एकदम खोए वाला टेस्ट है, बहुत अच्छा बना है। मतलब आंगनबाड़ी में सबको मिलता है पैकेट और वेस्ट जाता है, लोग सोचते हैं क्या करें क्या करें। मेरे अड़ोसी पड़ोसी भी एक दो बार मुझे पैकेट दे चुके हैं जो मैं यूज़ में ले चुकी हूँ। मैं कभी बर्फ़ी बना लेती हूँ, कभी लड्डू बना लेती हूँ, इस तरह काम आ जाता है। तो आप सबको भी अगर किसी को मिलता है तो बहुत आसानी से आप यूज़ कर सकते हैं। ये मैं इसके कट लगा देती हूँ। ये दो मिनट मैंने रख दिया था, मैं कढ़ाई धुलने चली गई थी क्योंकि मुझे चाउमीन बनाना है, तो जब तक मैं कढ़ाई धुल के लाती तब तक ये थोड़ा सा ठंडा हो गया था, तो मैंने इसमें कट लगा दिया। आप इसे किसी भी शेप में काट सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। आप बर्फ़ी आकार में काटो, चौरस काटो, छोटे बड़े साइज़ में, जैसा आपको पसंद हो वैसे आप काट सकते हो। मैंने इसको चौकोर पीस में और मीडियम साइज़, ना बड़ा ना छोटा, थोड़ा मीडियम मीडियम ही काट लिया है। और ये बन के देखिए एकदम परफेक्ट रेडी होगा। आप चाहे तो इस पर कुछ ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। तो ये जब तक हो रहा था तब तक मैंने चाउमीन के लिए सामान निकाल लिया। तीन टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, ये चाउमीन है, tomato sauce, vinegar, chilli sauce और सोया सॉस, ये सारे बोतल है जो हमें मतलब चाहिए चाउमीन बनाने के लिए। आप सोच रहे होंगे कभी कुछ कभी कुछ, तो लीजिए <laughs> हमारी बर्फ़ी। जब तक मैं ये सब दिखा के लेके काटने बैठी ना, जब तक मैंने ये सब काट कूट के रखा सारी सब्जियाँ, तब तक ये जम चुकी थी और अनमोल को बहुत जल्दी मची थी इसको खाने की। तो मैंने सोचा चलो मैं निकाल के उसको दे देती हूँ। और आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट, आप मार्केट में चार सौ रुपये किलो खरीदेंगे ऐसी बर्फ़ी, इतनी अच्छी बर्फ़ी बनी है, बहुत टेस्टी बनी है, आप लोग ज़रूर ट्राई करें। तो बर्फ़ी हमने खा ली और पानी पी लिया। और अब हम लोग आ गए, मैं सॉरी हम लोग कहाँ, मैं अकेले आई हूँ है ना, आप लोग तो सिर्फ अपने घर पे बैठ के देख रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं। एक तरफ मैंने कढ़ाई रखा है जिसमें मैं चाउमीन के लिए मटेरियल तैयार करूँगी और दूसरी तरफ मैंने सॉस पैन रखा है, इसमें मैंने पानी डाला, नमक डाला, थोड़ा सा तेल डाला है। और इसके अंदर जब ये पानी बॉईल हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे चाउमीन। और तब तक मैं कढ़ाई में डाल देती हूँ तेल ही, रिफाइंड ऑयल ही डालिएगा, क्योंकि जब किसी तेल का टेस्ट आता है ना, रिफाइंड में टेस्ट नहीं होता, बाकी सब में टेस्ट आता है तो मज़ा नहीं आता।
ये अदरक, लहसुन, हरी मिर्च कूट के रख लिया, शिमला मिर्च काट के रख लिया, प्याज और टमाटर काट के रख लिया। तेल गर्म हो गया है तो मैं सबसे पहले इसमें डाल देती हूँ प्याज। प्याज मैंने ज़्यादा लिया है क्योंकि और सब्ज़ी नहीं थी, जैसे पत्ता गोभी, हरा मटर, गाजर ऐसा कुछ होता तो अच्छा रहता, पर ऐसा कुछ भी नहीं था। और संडे था, बच्चों को कुछ अच्छा खिलाना था तो मैंने सोचा चलो जो है उसी में एडजस्ट कर लेते हैं। तो प्याज थोड़ा सा दो मिनट प्याज भुनने के बाद मैंने इसमें शिमला मिर्च ऐड कर दिया और इनको अच्छे से भुना मैंने, ताकि ये सब्जियाँ गल जाएँ अच्छे से। अगर सब्जियाँ ज़्यादा कच्ची रह जाएंगी ना तो दीपक एक एक सब्ज़ी निकाल के फेंक देगा, वो कुछ नहीं खाएगा। इसलिए मैंने थोड़ा उसको ओवर कुक कर लिया था ताकि वो गल जाए। और इधर हमारा पानी भी उबल गया था तो मैंने पानी में डाल दिया है चाउमीन। और ये चाउमीन का पैकेट है, काफ़ी दिन पहले ये लेके आए थे, मैं इसमें दो तीन बार बना चुकी हूँ, अभी लास्ट का बचा था तो काफ़ी है, ये भी बहुत ज़्यादा था, थोड़ा नहीं था। चार लोगों के खाने के हिसाब से बहुत ज़्यादा चाउमीन बन गया था, एकदम भरपेट सबने खाया है चारों लोगों ने। दीपक ने तो कम ही खाया है, उसको थोड़ा कम पसंद आता है क्योंकि इसमें बहुत सारी सब्जियाँ हो जाती हैं ना, तो उसको अच्छा नहीं लगता, पर खा लेता है थोड़ा बहुत ऐसे चुक चुक के। थोड़ा बहुत दीपक ने भी खाया, अनमोल ने बहुत अच्छे से खाया, मैंने भी खाया, सबने खाया, मतलब बहुत अच्छा। तो जब प्याज और शिमला मिर्च भून गई थी, इधर ये उबल रहा था, तभी मैंने इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो कूट रखा था, मैंने पेस्ट नहीं किया था, कुंडी में कूट रखा था, इसको भी मैंने इसी में ऐड कर लिया और इसको भी भून लेंगे अच्छे से। इसको भी मैंने तीन चार मिनट तक खूब अच्छे से भुना और उसके बाद मैंने चाउमीन को ढक के रख दिया ताकि जल्दी से पक जाए। तो चाउमीन भी पाँच मिनट के अंदर ही पक जाता है, पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगता चाउमीन पकने में। आप चाउमीन को ऐसे हाथ में लेके चेक करिए, अगर ये टूट जाए तो ठीक है, और बहुत ओवर कुक मत करिएगा क्योंकि अभी चाउमीन और भी पकेगा जब हम कढ़ाई में डालेंगे। तो देखिए किचन में सिंक नहीं है इसलिए मैं बाहर इसको धुल के लाई हूँ। छन्नी में पलट दिया, सारा पानी निकल गया। मैंने ठंडा पानी डाल के दो तीन पानी से खूब अच्छे से धुल दिया है। अभी मैंने इसको साइड करके रख दिया प्लेट में, जो थोड़ा बहुत पानी होगा एक्स्ट्रा वो निकल जाएगा और एकदम खिली खिली हो जाएगी। और यहाँ हमारा मतलब बाकी चीज़ें भुन चुकी थी। अब मैंने इसमें टमाटर ऐड किया है और टमाटर के ऊपर मैंने नमक डाल दिया। नमक अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा, मतलब आप कितना नमक खाते हैं चाउमीन में खाने में उस हिसाब से देख लीजिएगा। तो मैंने इसमें अच्छा सा नमक डाल दिया और इसको भी खूब अच्छे से पका लेते हैं, मतलब ये टमाटर भी गल जाए, सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैंने ये देखिए चाउमीन एकदम खिला खिला चाउमीन हो गया, बहुत अच्छा सा हो गया था। फिर मैंने इसमें चाउमीन भी ऐड कर दिया और उसको भी अच्छे से हम चला लेंगे। यहाँ आप चार पाँच मिनट टाइम ले सकते हैं, खूब अच्छे से धीमी धीमी आंच में इसको चला के भुनिएगा। जितना अच्छा चाउमीन भुनता है ना उतना ही अच्छा टेस्ट आता है, खाने में मज़ा आता है चाउमीन तभी जब आप चाउमीन को बहुत अच्छे से पका लें तो अच्छा लगता है। और ज़्यादा कुक मत करिए, अस्सी परसेंट ही चाउमीन को उबाल लिया कीजिए। उसके बाद ठंडे पानी से धुलने से क्या होता है ना, उसकी कुकिंग जो होती है वही रुक जाती है। ये मैंने डाल दिया है इसमें सोया सॉस, दो चम्मच मैंने सोया सॉस डाला है, दो चम्मच मैंने इसमें चिली सॉस डाला है, दो चम्मच मैंने इसमें विनेगर यानी सिरका डाला है। और टमाटर सॉस अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, मैंने थोड़ा ज़्यादा डाला है क्योंकि मेरे बच्चों को टमाटर सॉस बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसमें टमाटर सॉस थोड़ा सा ज़्यादा ऐड किया है। और दीपक ने तो ऊपर से अलग से भी उसमें टमाटर सॉस ऐड कर लिया था।
तो आप देख लीजिए, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो डालें, कम पसंद हो तो कम डालें, ना पसंद हो तो आपकी मर्ज़ी है, स्किप कर लीजिएगा। लेकिन बहुत अच्छा चाउमीन बना था, इस तरह से बनाया था। ये देखिए हमारे खुशी की कढ़ाई भी नाचने लगी, इतनी अच्छी चाउमीन देखी ना तो कढ़ाई भी नाचने लगी। होता है ना कई बार हम जब मतलब बिजी हो जाते हैं तो सारे बर्तन अपने आप में नाचने लगते हैं। और ये लीजिए गर्मा गर्म चाउमीन बन के रेडी हो गया है। मैंने ये चाउमीन मतलब कल बनाया था, कल संडे था, कल बनाया था मैंने ये चाउमीन, और ये वीडियो आपको मंगलवार को देखने को मिल रही है। तो उम्मीद है आप सबको ये वीडियो पसंद आएगी। ये मैंने खा के मतलब खुद आपको खिलाया, उसके बाद मैं खुद ट्राई कर रही हूँ कि ये कैसा बना है। यकीन मानिए बहुत नहीं बहुत अच्छा, बहुत टेस्टी बना है। मतलब संडे का फंडे हो गया है पूरे तरीके से। यहाँ मैं अपनी वॉइस ओवर अलग से डाल रही हूँ क्योंकि मैंने पहले डाला था तो कूलर की आवाज़ आ रही थी बहुत ज़्यादा वीडियो में, मैंने देखा तो हटा दिया। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में, बाय।